आई अच्छी तरह से हम अपने को समझें कि जो चीज हम कहते हैं कि ये गलत है, ये पाप है, जानवर लोग उसे रोज करते हैं लेकिन उनको क्या पाप लगता है, बड़ी मचली, छुटी मचली को खा गई, सांप मेढ़क को खा गया, सांप अपने बच्चे को खा गया ऐसे अनेक तरह की चीजें जिसे हम पाप कहते हैं, सिन कहते हैं, ये जानवर लोग किया करते हैं लेकिन ये बता दें आप से, उन्हें पाप नहीं लगता है, तो हमें क्यों पाप लगता है, और इस पाप के बंधन से मुक्ति कैसे पाएं, हम मनुस्य को रिशर्च करने की छूट है, कि हम अनुसंधान करें, और इस अनुसंधान करने के चक्कर में, हम द्वन्द में फास जाते हैं, कि लाव ही ये हाने, आप गाराई में सूची, कि हमने एक बिजनेस किया, हमें बड़ा लाव हुआ, लाव कैसे होगा, जब दस रुपे की चीज को हमने सौ में बेच लिया, और खुब गई, दस रुपे की चीज को एक हज्जार में बेचा और खुब का पूरी दुनिया में तो हमें लाभ मिला ये लाभ नहीं है ये चीटिंग है और हमें घाटा हुआ किसी चीज में वो घाटा नहीं है मिस्मेनेजमेंट है अबिवस्थित कारिक्रम है तो हम मानों पाप पूर्ण लाभ हान, सुख दुख, अच्छा बुरा इस दुन्दे के जाल में फस जाते हैं इसलिए जब हम गलती करते हैं तो हमें पाप लगता है जानवर वही गलती करें पाप नहीं लगता क्योंकि उन्हें रिशर्च करने की स्वतंत्रता नहीं है तो पाप लगने की इस जनजट से इस महमारी से कैसे बचे हम तो इससे अच्छा था कि हम जानवर रहे होते कि पाप पूर्णे का चक्कर होता ही नहीं और जानवर बहुत जल्दी अपने उस योनि से मुक्ति भी होते हैं आज कोई कुट्था है तो अगले जन्न में कुट्था होगा ऐसा नहीं अगले जन्न में मानो हो सकता है लेकिन मानो अगले जन्न में मानो ही होगा और ऐसे अनेक जन्मों तक मानो रहेगा देवता बनने में बड़ी कठी नहीं है बहुत ही मेहनत करने से मानो का रूपत मिला बड़े भाग मानुस तन पावा बहुत भाग दोड हुई बड़ी मेहनत हुई तो ये तन मिला सुर दुरलव देवता होना दुरलव है आसान नहीं है इसको सभी रियलाइज मास्टर ने कहा है तो हम मानो हो करके जन्जट में पढ़ गए तिससे अचा जानवर रहे होते नहीं मानो होना ज्यादा अच्छा है और जन्जट से मुक्ती का उपाए मुक्ती का उपाए क्या है फारगिवनेस माफ करिए माफ करने का अर्थ ही है कि कोई मर्डर करे तो करने दे कोई डकाइती डाले तो डालने दे कोई किसी को पिटाई कर रहा है तो करने दे नहीं माफ करने का तरीका ये गलत है हम माफ कैसे करे एक नियम बन जाए कि जो व्यक्ति पूरे लगन से भक्ती से क्रियायोग का ध्यान करता है सुबह और साम ब्यवस्थित तरीके से करता है बाकि दिन भर काम करे या आराम करे लेकिन क्रियायोग ध्यान से जोड़ने का प्रेत्न करता रहे तो जो कुछ भी करे उसे माफ कर दीजी क्योंकि बहुत दिन तक वो कोई गलती नहीं करेगा बहुत ही जल्दी वो मानों से महमानों में बदलेगा तो एक ही उपाय है कि मानों को पाप के बंधर से मुक्त करने का कि क्रियायोग का अभ्यास तेजी से फैले प्रतेक घर क्रियायोग मंदिर हो घर के लोग रोज उस मंदिर में बैठे अपने घर में बैठे और क्रियायोग ध्यान सुबह शाम अवश्य करें और इतना सिखें कि दिन भर काम करते रहें या आराम करें क्रियायोग ध्यान से जुड़े रहें ऐसे विक्ति की सभी गलतिय उसको पाप नहीं लगता है और वो गलती करता भी नहीं है जिसे सभी खाना खाते हैं क्रियायोग ध्यान करने ज़ाना खाएगा तो लालच्मनी खाएगा इसी तरह से जितने भी इंद्रियों की क्रिया कलाफ है शब्दस पर सुरूप्रस गंध जितने भी ज्यानिंद्रियां कर्मिंद्रियां हैं इनका उपयोग सभी करते हैं लेकिन क्रिया यूग ध्यान करने वाले जब करते हैं तो पूरे अनुशाषन में करते हैं तो एक ये सुनिश्यत कर लीजिए, क्रियायोग ध्यान छूटे ना, सुबह साम इसको अवश्य करिए, और सबसे अधिक महत दीजिए, बाकी ये प्रयास करिए, हम काम करती है कैसे करें, और आराम करती है कैसे करें, तो पिछले कर्मों के जितने भी ये दुस परिडाम मिलने वाले होंगी, वो निश्फल हो जाते हैं, और आने वाले समय में, हम गलत कर्म करने से बच जाते हैं, गलत कर्म का एक उधारन दिया, लालच में ज्यादा खाना, बिना भूख के खाना खाना, भूख क्या है पता ही नहीं, हम किसी काम में व्यस्त हैं, आज खाना ही नहीं ख कि लार निकलने लगी, भूख जग गई, वो भूख नहीं है, वो लालच है, वो संग से, खादिपदार्थे के संग से भूख जगी है, तो खाना खाने के नियम जानिए, कि एक बार हम इतना खाना खाएं, कि ओवरीटिग नहों, हालका खाएं, फिर जब साथ आठ गंटे हो जाएं, तो हम फिर खाएं, इस तरह से आठ दस घंटे का अंतराल पर हम खाना खाएं, और आज भूख नहीं खाना नहीं खाएंगे, ये गलत सिध्धान थे, ये आज बार बार भूख लग रही है, हम दो-दो घंटे पर खाएंगे, ये भी गलत है, तो जब हम क्रियायो कर करते हैं, इस तरह की गलतिया खातम हो जाती है, ऐसे पत्री के बीच का संबंध एक दव वही होना चाहिए, जब क्रियायो करते हैं, तो ऐसे ही होगा, कोई भी इस्तिरी पुरुष के साथ रहे, बच्चे और बड़े कैसे रहे, पलोस कैसे रहे, क्रियायो क्दियान करने से साब अपने आब बिवस्थित हो जाता है, तो यादर की बड़ा सरल है. झाल